हेलो एवरीवन, आज मैं लेके आई हूँ ऐसी बर्फ़ी की रेसिपी जिसे खाने के बाद आपकी बॉडी में ना हीमोग्लोबिन की मात्रा बढ़ने वाली है। आप रोज़ इसे एक पीस खाइए दिन में एक बार, और सच में मतलब आप इसे 10 से 12 दिन तक स्टोर कर सकते हो और आपकी बॉडी में जितनी भी खून की मात्रा की कमी होगी ना वो भरपूर हो जाएगी। तो इसे बच्चे से बड़े सभी पसंद करते हैं क्योंकि इसका जो टेक्सचर है ना जेली की फॉर्म में है और बच्चों को तो इस तरीके की चीज़ें बहुत अच्छी लगती हैं। तो बहुत ज़्यादा हेल्दी एंड डिलीशियस है ये बर्फ़ी की रेसिपी, एकदम दो चीज़ों से मिलकर बनी है। इसके लिए ना तो आपको दूध की ज़रूरत है ना बेसन की ज़रूरत है। तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए मैंने ली यहाँ पर beetroot, जी हाँ, जिसे हम चुकंदर कहते हैं। तो इसी से आज हम बनाएंगे यहाँ पर। तो आपको क्या करना है, अच्छे से इनको धो लेना है। धोने के बाद इनका हम छिलका निकाल लेंगे। तो मैंने beetroot को अच्छे से छील लिया है और यहाँ पर मैंने दो beetroot लिए हैं, आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको अच्छे से इनको छील लेना, फिर इसके हम छोटे-छोटे पीस कट करेंगे। यकीन मानिए फ्रेंड्स, बहुत ज़्यादा टेस्टी बर्फ़ी बनती है, बहुत अच्छी लगी बच्चों को जब मैंने ये बनाई। और इस तरीके से बच्चे beetroot तो खाते नहीं हैं, तो हम कुछ ना कुछ उनके लिए ऐसा बनाकर खिलाएं जिसे वो पसंद भी करें। तो आपको beetroot के टुकड़े छोटे-छोटे से कट कर लेने, फिर इनको डालेंगे हम मिक्सर जार में और इसका हमें एक पेस्ट बनाना है। मतलब कि हमें इसमें से जूस चाहिए होगा, तो इसलिए हमें इसको पीसना होगा। और पहले आप इसको बिना पानी डाले ही पीसिएगा, थोड़ी सी ज़रूरत लगे तो बिल्कुल थोड़ा सा ही पानी ऐड करिएगा इसमें, क्योंकि ये जूसी वैसे ही रहता है, फिर भी ज़रूरत लगे तो आप थोड़ा सा पानी डाल सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर वन फोर्थ कप अराउंड इसमें पानी डाला था। फिर इसको बहुत अच्छे से पीस लिया जिससे कि सारा जो beetroot है वो हमारा पिस जाए। अब हमें इसको छानना है फ्रेंड्स। तो छानने के लिए आपको एक बाउल के ऊपर छन्नी रखी है मैंने, इसके ऊपर कोई भी कॉटन का कपड़ा रख लीजिए। तो मैंने यहाँ पर पुराने कॉटन के दुपट्टे होते हैं ना, उस तरीके का मैंने कपड़ा लिया है ये, क्योंकि इनसे क्या होता है बहुत अच्छे से छन जाता है और साफ़ सुथरे कपड़े रहते हैं ये हमारे, तो हम इनको इन इस तरीके की चीज़ें यूज़ करने में कर सकते हैं। आप इसको बिना कपड़े के छानेंगे ना तो इसमें से इसका जो पल्प होता है वो भी चला जाएगा और हमें बर्फ़ी बनानी है तो उसमें वो नहीं जाना चाहिए, सिर्फ हमें इसका जूस चाहिए। तो आपको इसको इसलिए कपड़े से छानना बहुत ज़रूरी है। जो बचा हुआ रह गया तो उसमें थोड़ा सा डाल दिया मैंने पानी और इसको अच्छे से हिलाकर पूरा मतलब इसमें हमारा एक्सट्रैक्ट जितना था beetroot का वो आ जाए और इसको अच्छे से छान लेंगे फ्रेंड्स। तो यहाँ पर ये देखिए सारा जूस जो था वो हमारा अलग हो गया है और इसका जितना भी मतलब पल्प बोल सकते हो, गूदा जो हम बोलते हैं ना, वो चीज़ें वो अलग आ गई है। एकदम निचोड़ के इसका सारा जूस निकाल दीजिए।
और जो ये बचा हुआ है इसको मैं अभी आपको दिखाऊंगी कि इसमें से जितना भी रेड कलर का था ना सारा निकल गया है, क्योंकि इसका कलर एकदम बिल्कुल लाइट सा हो गया है। अब इसको हमें यूज़ नहीं करना, हमें सिर्फ इसका जूस ही लेना। तो आप इसी तरीके से छानिएगा फ्रेंड्स, बहुत अच्छे से छन जाता है, कोई प्रॉब्लम नहीं होती। कॉटन का कपड़ा लेकिन बिल्कुल आपका जैसे पनीर वगैरह बनाते हैं ना तो उस तरीके का ही लेना है, जिससे कि हमारा जूस अच्छे से निकल जाए। और ये जो बचा हुआ पार्ट है इसको अब हम हटा देंगे, इसकी हमें बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं होगी। तो फ्रेंड्स ये देखिए हमारा जो यहाँ पर चुकंदर का जूस है ना वो निकल कर हो गया तैयार। बस अब हमें लेनी है एक कढ़ाई। कढ़ाई में आपको जितना भी जूस है वो डाल दीजिए। उसके बाद मिठास के लिए डालेंगे यहाँ पर हम चीनी। तो मैंने ली है यहाँ पर दो चुकंदर में, मतलब एक गिलास के जूस आराम से ये हो गया था। एक कप डाल दी है इसमें, और कप से मेजरमेंट करेंगे तो एक कप ये हमारा होगा, एक कप जूस होगा। और साथ में ये एक कप हमने चीनी डाल दी है। चीनी डाल के आपको इसको अच्छे से पहले चीनी को पूरा मेल्ट कर देना है, मतलब कि चीनी अच्छे से आपकी घुल जाए, तब फिर आपको इसमें डालनी होंगी आगे की चीज़ें। अब चीनी जब हमारी अच्छे से घुल गई है ना फ्रेंड्स, ये देखिए मैंने चेक कर लिया यहाँ पर। अब डालना है यहाँ पे अपना दूसरा इंग्रेडिएंट जो है कॉर्नफ्लोर। कॉर्नफ्लावर डालने से आपका क्या होगा, जो टेक्सचर जेली वाला है ना वो उसी से ही आएगा। आप यहाँ पर आटा मत डालिएगा क्योंकि आटे से वो टेक्सचर नहीं आएगा। और कॉर्नफ्लावर डालते समय आपको गैस की फ्लेम को बिल्कुल सिम करना है, नहीं तो इसमें लम्स बनने के चांसेस भी रहते हैं। और इस तरीके से इसको अच्छे से घोल दीजिए जब तक कि पूरा अच्छे से जो हमारा कॉर्नफ्लावर है वो चीनी में ना घुल जाए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, कॉर्नफ्लावर डालते ही जो इसका कलर है थोड़ा सा रेडिश हो गया, पहले बहुत ज़्यादा डार्क था। अब हमें इसको जब अच्छे से मिक्स कर देंगे ना, थोड़ा सा बचा हुआ रह गया था मैंने वो भी यहाँ पर डाल दिया है। अब आपको इसको अच्छे से हिलाते हुए पकाना है और फ्लेम को हाई कर सकते हैं क्योंकि अब हमें इसको बिल्कुल थिक करना होगा। जब तक ये थिक नहीं होगा तब तक हमें इसको पकाना है। तो हाई फ्लेम करके इसको बीच-बीच में चलाते रहिए। और बीच में यहाँ पे डालूंगी थोड़े से नट्स। तो नट्स में मैंने यहाँ पे लिए पिस्ता और काजू। आप अपनी पसंद के नट्स इसमें डाल सकते हैं, जो भी आपको पसंद हो। बहुत ही ज़्यादा हेल्दी और टेस्टी सी मिठाई बनकर तैयार होगी। तो थोड़ी देर में इसमें बॉयल आना शुरू हो गया और ये धीरे-धीरे एकदम से थिक होने लगेगा। तो जब इसकी कंसिस्टेंसी एकदम थिक हो जाएगी ना, तब आपको इसको फ्लेम को बंद कर देना है। तो इधर आप बिल्कुल चलाते रहिएगा कंटिन्यू, बीच में रोकना नहीं है इसको। तो इस तरीके से इसका टेक्सचर हम बीच-बीच में चेक करेंगे। अभी थोड़ा सा फ्लोई लग रहा है इसको और हमें थिक करना है अभी। तो बस तीन से चार मिनट लगते हैं फ्रेंड्स इसको ऐसे थिक करने में। तो बस आप यहाँ पे कंटिन्यूसली चलाते रहिए। और ये देखिए फ्रेंड्स, इसका टेक्सचर एकदम गाढ़ा हो चुका है। अब आपको लेना है कोई भी थाली ले सकते हो या प्लेट जिसमें भी आपको बर्फ़ी जमानी है इस तरीके का कुछ भी। तो मैंने यहाँ पर ये कांच का ऐसे मतलब स्क्वायर शेप का है ये मोल्ड वो लिया है। तो इसको मैं थोड़ा सा लगाऊंगी घी। घी लगाने से क्या होता है, अच्छे से सेट हो जाएगी और निकलेगी नहीं। और ऊपर से डाल देंगे इस पर थोड़े से तिल।
उससे क्या होगा कि हमारी बर्फ़ी में चिपक जाएंगे ये जब हम इसमें डालेंगे, जिससे टेस्ट भी बहुत अच्छा आएगा और देखने में भी बहुत डिलीशियस लगेगी हमारी बर्फ़ी। अब ये टेक्सचर हो गया एकदम गाढ़ा। अब हम इसको क्या करेंगे, यहाँ पर जो बाउल था ना मैंने इसमें ही पूरा हमें स्प्रेड कर देना है। तो मैंने यहाँ निकाल दिया है और पहले मैं इसको पूरा ऐसे ही फैला के डालूँगी, बाद में क्योंकि ये जो बाउल था काफ़ी बड़ा था और जो हमारा मिक्सचर था बहुत कम था, तो ये पूरी मतलब बहुत पतली सी लेयर बनती और थोड़ी सी मोटी रहेगी, मतलब जैसे बर्फ़ी की रहती है ना तो उतनी लेयर रहेगी तो ज़्यादा अच्छी लगेगी। तो आप जब बनाइएगा ना तो बर्तन अपने मिक्सर के अकॉर्डिंग छोटा रखिएगा। तो थोड़ी देर बाद जब वो ठंडा हो गया तो मैंने उसको एक कोने में सेट कर दिया।
तो इस तरीके से स्पैचुला से आप ऊपर से प्लेन कर दीजिए या किसी भी से भी कर सकते हैं आप, जिससे कि बिल्कुल ऊपर से प्लेन हो जाए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, बिल्कुल ना थिक होने लग जाती है थोड़ी देर में, क्योंकि कॉर्नफ्लावर था ना बहुत जल्दी सेट होने लगता है, ज़्यादा टाइम नहीं लगता आपको सेट करने में। फिर ऊपर से यहाँ पे डालूंगी मैं थोड़े से तेल, जिससे बर्फ़ी हमारी फिर से देखने में अच्छी लगे। और साथ ही डाल देंगे यहाँ पर थोड़े से नट्स। तो नट्स में मैंने काजू और पिस्ता ही डाला। आप इस तरीके से इसको डेकोरेट कर सकते हैं, जो देखने में भी बहुत अच्छे लगेंगे। और फ्रेंड, दिवाली के लिए ये बर्फ़ी बहुत ज़्यादा सुपर टेस्टी होने वाली है, क्योंकि ये बनी है हमारी beetroot से, जो कि हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छी होती है। और डेली इसका एक पीस भी आप खाएंगे ना रियली फ्रेंड्स, तो आपकी बॉडी में जितनी भी हीमोग्लोबिन की कमी होगी बहुत अच्छे से हो जाएगी, भरपूर मात्रा में पूरी। और यहाँ पर इसको मैंने दो घंटे तक रख दिया। दो घंटे के बाद इसको चेक किया, बिल्कुल भी चिपचिप नहीं कर रही थी। और साइड से पहले कट करके देखा, बहुत आराम से निकल रहा था। अब हमें इसको एक प्लेट में ऐसे ट्रांसफ़र कर देना है। तो यहाँ पर मैंने ऊपर से लगाई है प्लेट और इसको हमें उल्टा कर देना है, जैसे कि हम केक को डीमोल्ड करते हैं ना, सेम उसी प्रोसेस से आपको करना है। थोड़ा सा हिलाइएगा तो आराम से ये निकल जाएगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, कितनी बढ़िया निकली है ना हमारी बर्फ़ी। फिर मैंने इसको सीधा कर लिया था और यहाँ पर इसके पीस कट कर लेंगे। तो पीस कट करते समय थोड़ा सा आपको ऐसा लगेगा जैसे आसानी से नहीं कटेंगे, क्योंकि वो जेली जैसा रहता है ना, इसलिए वो आपकी नाइफ में लगेगा कि चिपक रहा है, लेकिन चिपकता नहीं है। अब बहुत आसानी से कट जाती है और दो घंटे में ये बहुत अच्छे से सेट भी हो जाएगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, और यहाँ पर मैंने इसको स्क्वायर शेप में कट के आप अपने मन मुताबिक यहाँ पर इसको कट कर सकते हैं। तो बहुत ही ज़्यादा हेल्दी और डिलीशियस सुपर सॉफ्ट बर्फ़ी की रेसिपी मैंने आपके साथ शेयर करी है। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और ये देखिए बिल्कुल जेली की फॉर्म में है, खाने में बहुत टेस्टी थी और बच्चों को तो बहुत अच्छी लगी, क्योंकि देखने में बिल्कुल रेड कलर सी थी ना, तो बच्चों को ऐसा लग रहा था कलरफुल बर्फ़ी है, लेकिन थी ये हमारी beetroot की। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। Good bye and thank you so much watching my video.